जय हिंद। अपकमिंग टीचर वैकेंसी के लिए जिस तरीके से बताया गया है कि 15 अक्टूबर तक कभी भी आपका नोटिफिकेशन आ सकता है, तो ये वीडियो इस संदर्भ में है कि साइंस मतलब पेपर 1 9 10th का जिस तरह से क्वेश्चन पूछा, तो अपने आप में सभी सब्जेक्ट से इसका लेवल अलग था। और निश्चित रूप से जो भी साइंस के स्टूडेंट होंगे, साइंस का स्टूडेंट का मतलब हो गया कि जिनका कि ग्रेजुएशन बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री रहा होगा, तो निश्चित रूप से वही साइंस सब्जेक्ट भरने के पात्र हैं, साइंस सब्जेक्ट चूज करने के पात्र हैं। तो उनका जो क्वेश्चन पूछा जाता है, bpsc जो आगामी एग्जाम आपका आयोजित करेगी उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों सेक्शन से आपका क्वेश्चन रहेगा 80 मार्क्स का। लेकिन आपको पहले ये जानना जरूरी है कि क्वेश्चन का लेवल कैसा रह सकता है, क्योंकि सबसे यूनिक लेवल, सबसे अलग लेवल इसी का आपका साइंस का ही क्वेश्चन पूछा गया है। तो हम चाहते हैं कि आज मेरे साथ शशांक सर हैं, आइए सर, शशांक सर हैं। शशांक सर जो पूछे गए क्वेश्चन है, अभी जो bpsc द्वारा आयोजित किया गया था एग्जाम, उसमें जो पूछे गए आपके क्वेश्चंस हैं उसका डिटेल आपको बताएं, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके बताएं और क्वेश्चन के लेवल के बारे में भी बताएं, क्योंकि कल से ही आपका सुबह 8 बजे से बैच आपका स्पेशल स्टार्ट हो रहा है साइंस का। लेकिन उससे पहले एक तरीके से आपको ये जानना बेहद जरूरी है कि साइंस का किस तरह का प्रश्न रह सकता है। शशांक सर।
<clears throat> सर ने जैसा बताया बच्चे, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि साइंस 9th 10th एकदम डिफरेंट लेवल का क्वेश्चन पूछा गया और एकदम अगर आप मेहनत नहीं करते हैं इसमें तो मुझे लगता है थोड़ा सा कठिन है सफलता गेन करना, क्योंकि बहुत टफ लेवल था। एक दूसरी बात क्या कि आपको बेसिक नॉलेज तो चाहिए ही चाहिए। अगर बेसिक नॉलेज आपका नहीं है अच्छा, तो 9th 10th का साइंस बना पाना थोड़ा सा कठिन था। और सर के मार्गदर्शन में हम सभी गुरुजन मिलकर के आपको 9th 10th में जो साइंस के प्रश्न पूछे गए हैं उस पर हम लोग विस्तार पूर्वक आपको डिस्कशन तो कराएंगे ही कराएंगे। आपके 9th 10th में किस प्रकार का प्रश्न पूछा गया है और कहां से क्वेश्चन पूछा गया है, इस पर हम बात करेंगे। एकदम बेसिक लेवल से आपको हम बताएंगे। बच्चे ये देखिए, जैसा ये क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन है यहाँ देखिए, ये क्वेश्चन है आपका, कितना अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि ऊर्ध्वाधर फायरिंग के लिए सेट किए गए रॉकेट। बच्चे अब आपको बेसिक तो बात पता होना ही चाहिए कि रॉकेट क्या होता है, रॉकेट में किस सिद्धांत का उपयोग करेंगे, रॉकेट किस प्रकार काम करेगा, ये तो आना ही चाहिए, तब जाके आपके न्यूमेरिकल बनेगा। अनलेस आपसे न्यूमेरिकल बन पाना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा बच्चे। तो दो आधार पर हम लोग काम करेंगे। पहला क्या आधार होगा, तो एक तो बेसिक अपना मजबूत करेंगे, साथ में उस लेवल को टच करेंगे जहां पर आपके प्रश्नों का हल आपसे एग्जाम हॉल में क्षणिक मात्र प्रयास करने से आपसे हो जाएगा। लेकिन बिना सीखे, बिना पहले से पढ़े आपसे एग्जाम हॉल में डायरेक्ट प्रश्न बन पाना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा। इसलिए सर को भी मेरा एकदम धन्यवाद, क्योंकि एक platform पर उन्होंने इतने लोगों को जोड़ा है। और बच्चे हमेशा हमेशा मैं और जो platform है वो क्वालिटी एजुकेशन के लिए जाना जाता है। और ख़ास करके हम लोग क्या करते हैं कि आपके जो बेसिक लेवल है उसको ऊपर उठाते ही उठाते हैं, साथ में वर्कआउट भी करते हैं। चलिए बेटा अब इस क्वेश्चन पर बात करते हैं। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। पहले तो ये जान लेना पड़ेगा कि आपका ये जो है रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करता है, ठीक है। तो रॉकेट जो है आपको संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। बचपन से ही पढ़ते आ रहे होंगे, अगर 9th 10th आप जानते होंगे तो अच्छे से आप जानते होंगे इस बात को। चल बेटा इस क्वेश्चन को पहले हम बेसिक से जोड़ते हैं, फिर हम आपको इसका हल भी बताएंगे। यहां देखिए हमने कहा कि रॉकेट जो है, रॉकेट किस सिद्धांत पर काम करेगा, तो रॉकेट के कार्य करने का सिद्धांत, एकदम ध्यान दीजिए बेटा, कार्य करने का सिद्धांत क्या है, तो कार्य करने का सिद्धांत आपका संवेग संरक्षण का सिद्धांत है। याद रखना बेटा, क्या है, तो संवेग संरक्षण का सिद्धांत पर आपका रॉकेट काम करता है। देखिए है तो ये बेसिक लेवल, ठीक है, रॉकेट के कार्य करने का सिद्धांत क्या है, संवेग संरक्षण। एकदम ध्यानपूर्वक देखिए बच्चे, हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार बारीकी से, ठीक है, bpsc ने क्वेश्चन उठाया है और उस पर हम लोग, ठीक है, विशेष पूर्वक ये करेंगे, फोकस्ड होंगे बच्चे। संवेग संरक्षण का सिद्धांत है ना। अब संवेग संरक्षण का सिद्धांत क्या है, संवेग संरक्षण यानी कंजर्वेशन ऑफ, ठीक है, मोमेंटम बच्चे। संवेग संरक्षण का सिद्धांत ये देखिए, ये क्या है बच्चे, इंग्लिश में भी आपको एकदम कंफर्टेबल होना चाहिए, ठीक है। Law of conservation of momentum की बात कर रहे हैं, law of conservation of momentum पर बात कर रहे हैं। याद रखिए कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पर हम चर्चा कर रहे हैं। ये आपको कौन है, तो रॉकेट आपका आधारित है। तो बच्चे F बराबर क्या होता है, तो आप सभी बच्चे जानते हैं dp by dt होता है। अब क्या करेंगे बेटा, तो आपको पता है कि P बराबर क्या होता है, mv होता है, तो d by dt और क्या कर दीजिए, m और v कर दीजिए। V को बाहर रख लेते हैं, एक बार v को कांस्टेंट, एक बार dm को कांस्टेंट रखते हैं बच्चे, m को कांस्टेंट रखते हैं। तो आपको पता है d by dt बराबर क्या mv होता है, तो m को बाहर रख लीजिए तो क्या हो जाएगा dv by dt, और प्लस क्या होता है बच्चे, तो प्लस हो गया, ठीक है, आपको m into dv by dt, ठीक है, m into यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ उल्टा कर दीजिए, ठीक है बच्चे, ये कर दीजिए क्या, तो एक बार हमने m को कांस्टेंट रखा तो dv by dt, दूसरे बार क्या करते हैं तो बच्चे हम v को कांस्टेंट रखते हैं तो क्या होगा, dm by dt आ गया। क्योंकि आपको पता है कि रॉकेट में क्या होता है, तो रॉकेट में ये देखिए इधर से इधर से क्या होगा, तो आपको धुआं तेज गति से बाहर निकलेगा, और जब धुआं नीचे की ओर गमन करेगा बच्चा तो ये क्या होगा, तो निगेटिव होगा, माइनस dm by dt, यानी रेट ऑफ जो है, रेट ऑफ मास आपको धीरे धीरे घटेगा। और यहाँ पर ईंधन है बेटा, ईंधन यानी ये m है, m है, और रॉकेट का द्रव्यमान भी है, रॉकेट में ईंधन भी है, तो इसका ईंधन मान लेते हैं m है। तो बेटा एकदम ध्यानपूर्वक देखिएगा क्या होगा, ये आपको संवेग संरक्षण सिद्धांत के अनुसार लगने वाले कुल बलों का मान क्या होता है, शून्य हो जाता है। इसको शून्य कर लीजिए, तो शून्य कर लेते हैं, यानी क्या हो जाएगा, तो बच्चे ये आ जाएगा m dv by dt, m dv by dt बराबर हो जाएगा माइनस भी आपको dm by dt। ये फॉर्मूला निकल के आ गया बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। M dv by dt को हम त्वरण कहते हैं, ठीक है, आपको सब बच्चों को पता होगा। अब क्वेश्चन पे आइए, देखिए क्वेश्चन कितना सरल है। तो dm by dt का मान दिया हुआ है बेटा, यहां देखिए किसका मान दिया हुआ है, तो dm by dt का मान आपको दिया हुआ है आपको, ठीक है, किसका, तो रॉकेट का वजन दिया हुआ, छोटा वाला m, और बच्चे ये दिया हुआ है आपको उसमें जो ईंधन का यूज करते हैं वो दिया हुआ है। फिर क्या कह रहा है कि लॉन्चिंग पैड से इसे थोड़ा ऊपर उठाने के लिए इसके ईंधन खपत की न्यूनतम दर क्या होनी चाहिए। खपत की दर पूछ रहा है, किसकी दर पूछ रहा है बेटा, तो खपत की दर पूछ रहा है। देखिए एकदम सरल है बच्चे, यानी माइनस dm by dt निकालने के लिए आपको बोल रहा है बच्चे, तो कोई दिक्कत नहीं, तुरंत निकाल देंगे हम लोग। क्या करेंगे, तो आपको अगर यहां पर माइनस dm by dt निकालना होगा, इस फॉर्मूले को यूज करते हैं बेटा, इस फॉर्मूले को यूज करते हैं। चलिए क्या होगा, तो आपको पता है कि ठीक है रॉकेट, ये रॉकेट है आपका, ये रॉकेट है, रॉकेट ऊपर की ओर गमन कर रहा है, ध्यान दीजिए बेटा, रॉकेट ऊपर की ओर गमन कर रहा है, तो ये क्या होगा, m plus m, ठीक है, इंटू जी। ये देखिए ये क्या हुआ, तो ये जो है m plus m into g, ये भार नीचे की तरफ लगेगा, और माइनस dm by dt यानी v into v, ठीक है, ये बच्चे रॉकेट का वेग है, गुना आपको dm बटे dt, ये क्या करेगा, तो ये ईंधन ही इसको ऊपर उठाएगा, और ये दोनों एक दूसरे से क्या होगा, बैलेंस होगा बच्चे। तो m plus m into क्या कर दीजिए, g कर दीजिए, ठीक है, बराबर क्या होगा, तो minus V R into dm by dt, और यही dm by dt आपको क्या करना है, निकालना है, ठीक है, कितने प्रति सेकेंड आपको ये क्या होता है, कम या ज्यादा हो रहा है। तो देख लीजिए बेटा, निकाल लीजिए, ठीक है। आपको क्या निकालना है, तो माइनस, ठीक है, माइनस आपको dm by dt निकालना है, dm by dt। देखिए कितना सरल था सवाल। तो m का मान कितना है, तो m का मान बच्चे, m का मान कितना है, तो m का मान है, ठीक है, इधर देखिए रॉकेट में ईंधन कितना था, तो रॉकेट में ईंधन था कितना, तो 450 kg, एकदम सिंपल है, ठीक है। 450 प्लस क्या कर दीजिए, 550 कर दीजिए, यानी कुल मिलाकर के ये कितना हो गया, तो ये हो गया आपको 500, ठीक है। M plus M, M plus M into G बटे VR बच्चे, है ना, ये निकल गया, कुछ नहीं है, ठीक है। अब देखिए m plus m 450 plus क्या m का वैल्यू कितना है, तो m का वैल्यू है, ठीक है बच्चे, 50 है, ये जोड़ दिया हमने, गुना g का वैल्यू 9.8 हमेशा लेते हैं, VR का वैल्यू कितना है, तो 5, यहाँ देखिए बेटा 5 क्या है, ठीक है, VR का वैल्यू कितना है, तो 5 kg, ठीक है, पर सेकेंड, 5, ठीक है, किलोमीटर पर सेकेंड है, तो इसको मीटर में बदलिए, 5 गुना क्या कर देंगे 10 to the power 3 metre per second है, ये दिया हुआ है। तो अब देखिए क्या हो जाएगा बच्चे मेरे, अब देखिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ पुट कर लीजिए कितना, तो 5 गुना 10 to the power 3 आ गया। अब देखिए क्या हो जाएगा, तो बच्चे ये 500 हो गया, 500 गुना 9.8, अब बटे क्या 5 गुना 10 to the power 3 आ गया, हो गया ना। अब देखिए क्या करेंगे, इसको काट देंगे, ऊपर लेके जाएंगे तो 0.98 मीटर क्या होगा, 0.98 kg, क्योंकि द्रव्यमान है, kg पर सेकेंड निकल गया। तो देख लीजिए ऑप्शन में है ऐसा, ठीक है, ऑप्शन में है, तो हाँ बेटा 0.98 किलोग्राम पर सेकेंड है, ये dm by dt निकल गया। अब इतना चीज तो आपको पता होना चाहिए। अब देखिए हम क्या करेंगे, हम आपको एकदम शॉर्ट फॉर्म में बदलेंगे, क्या बताएंगे आपको शॉर्ट फॉर्म में कि जब भी रॉकेट हो बेटा, रॉकेट हो तो रॉकेट में क्या करना है, तो रॉकेट में करना है क्या, तो बच्चे ये माइनस dm by dt बराबर क्या होगा, तो m plus m into, ठीक है, इंटू बच्चे m plus m into क्या g बटे क्या छोटा वाला क्या ले लीजिए, भी ले लीजिए, रॉकेट का, ठीक है, वेग, रॉकेट का क्या ये rate of fuel, fuel का बात करें बेटा, ये v हो गया ना 5 किलोमीटर पर सेकेंड, तो ये है ना, ठीक है, निकास दर, ये वेलोसिटी ले लिए किसका, रॉकेट का। तो ये फॉर्मूला बस जानना पड़ेगा और इसके आधार पर आप तुरंत बना लेते, कुछ करना नहीं पड़ता। 50 प्लस 450 क्या करते, तुरंत बना लेते, लेकिन ये आपको पता होनी चाहिए, अगर आपको नहीं पता है तो बच्चे दिक्कत है, ठीक है, दिक्कत है, एकदम याद रखना। कंसेप्ट ये कहता है, कंसेप्ट क्या कहा, तो बच्चे एकदम कंसेप्ट पर ध्यान में रखना है। क्या कहा कंसेप्ट ने कि माइनस dm by dt अगर होगा तो ये क्या हो जाएगा, तो m plus m into क्या g बटा क्या vr होगा, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन हो गया बच्चे, एकदम याद रखिएगा रॉकेट के संदर्भ में। और छोटा छोटा और बात याद रखना पड़ेगा, क्योंकि 9th 10th का परीक्षा था और सोचिए लेवल कितना आया है, क्योंकि ये जो रॉकेट प्रोपल्सन का थ्योरी है बच्चे, ठीक है, बीएससी में, बीएससी पार्ट 1 में पढ़ना पड़ता है, तो बीएससी का भी सिलेबस आपको कवर आउट करना पड़ेगा। अब देखिए मैं क्या बता रहा हूं कि रॉकेट में जो जिस ईंधन का प्रयोग करते हैं उस ईंधन को हम प्रणोदक कहते हैं, प्रोपेलेंट कहते हैं। वर्तमान में प्रोपेलेंट में, ठीक है, लिक्विड, ठीक है, हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन का यूज करते हैं। तो ये बातें याद रखनी चाहिए बच्चे। अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा जरा। अब आगे बढ़ रहे हैं, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात कर रहे हैं बेटा। ये देखिए क्या है, कह रहा है केंद्रीय बल। अब आपको ध्यान में रखना पड़ेगा what is केंद्रीय मतलब सेंट्रल फोर्स। तो सेंट्रल फोर्स बच्चे, सेंट्रल फोर्स में क्या होता है ध्यान में रखिएगा थोड़ा सा। सेंट्रल फोर्स होता क्या, what is central force? अगर आपको इस तरह का प्रश्न पूछता है तो सेंट्रल फोर्स है क्या, तो सेंट्रल फोर्स याद रखिएगा, सेंट्रल फोर्स किसको कहते हैं, तो सेंट्रल फोर्स होता है बच्चे, ठीक है, एक चक्र में, यानी एक साइकिल में, एक चक्र में किया गया कार्य में किया गया कार्य, ध्यान दीजिए बेटा, किया गया कार्य क्या होगा, तो ऑलवेज, ठीक है, शून्य होता है। ध्यान में रखिएगा, एक चक्र में किया गया कार्य शून्य होता है। ऐसे बल को हम सेंट्रल फोर्स कहते हैं। जैसे आप ले सकते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है, तो सेंट्रल फोर्स है। मैग्नेटिक फोर्स क्या है, तो सेंट्रल फोर्स है। बच्चे ये पथ पर निर्भर नहीं करता है, it doesn't depend on path ना, ये पथ पर, पथ से आपको क्या होगा, स्वतंत्र रहेगा। तो ध्यान में रखना है कि डजंट डिपेंड ऑन पाथ बच्चे, यह पथ से स्वतंत्र रहता है। यह पथ से क्या होगा, तो पथ से, एकदम ध्यानपूर्वक देखिएगा बेटा, ठीक है, यह पथ से स्वतंत्र रहता है, यह पथ पर डिपेंड नहीं करता, स्वतंत्र रहता है। चलिए बहुत अच्छी बात है, किस पर डिपेंड नहीं करेगा, तो ये पाथ पर डिपेंड नहीं करता, एकदम याद रखना बेटा, ये पथ से आपको क्या होगा, स्वतंत्र रहता है। अब क्या बात कर रहे हैं, अब बात कर रहे हैं बच्चे, एकदम ध्यानपूर्वक देखिएगा हम लोग क्या बात कर रहे हैं। तो हम लोग बात कर रहे हैं कि देखिए आपका जो क्या होता है, तो बच्चे सेंट्रल फोर्स पर हम क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है कि -k upon r to the power n में वृत्तीय कक्षाओं पर विचार कीजिए जहां k greater than 0 और 0 से बड़ा है लेकिन 2 से छोटा है। यदि त्रिज्याओं की एक वृत्ताकार कक्षा की समयावधि T1 और त्रिज्या 2r की वृत्ताकार कक्षा की समयावधि T2 हो, तब ठीक है T2 बटे T1 क्या होगा। तो एकदम सिंपल है सवाल बच्चे, सिंपल सवाल, इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये टाइम पीरियड का सवाल है। किसका सवाल है? टाइम पीरियड का। और इसमें क्या होता है, तो बच्चे एकदम ध्यानपूर्वक देखिएगा कि जब भी आप बात करते हैं, ठीक है, किसी वृत्ताकार कक्षा में, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड होता है। ध्यान में रखना बेटा, क्या कंजर्व्ड रहेगा, तो ठीक है आपको सेंट्रल फोर्स में, केंद्रीय बल में याद रखना है, केंद्रीय बल में, केंद्रीय बल के संदर्भ में, केंद्रीय बल के संदर्भ में ध्यान में रखिएगा, संदर्भ में क्या होता है, तो आपको एंगुलर मोमेंटम यानी कोणीय संवेग संरक्षित रहता है। एंगुलर मोमेंटम कोणीय संवेग आपको संरक्षित रहता है। एकदम ध्यानपूर्वक देखिए बेटा, कोणीय संवेग संरक्षित रहता है। मैं आपको बताता भी रहता हूं कि देखिए जब भी आप घूर्णन पथ की बात करते हैं, घूर्णन पथ की बात करते हैं तो क्या होता है, तो आपको एंगुलर मोमेंटम ऑलवेज कंजर्व्ड होगा। ध्यान दीजिए बच्चा। अब भी प्रभावी यानी भी प्रभावी पोटेंशियल की बात कर रहे हैं, भी कौन सा, तो आपको पोटेंशियल, भी प्रभावी पोटेंशियल, ठीक है, प्रभावी पोटेंशियल पर हम चर्चा कर रहे हैं बेटा, क्योंकि ये क्वेश्चन किसके लिए है, तो सेंट्रल, ठीक है, फोर्स के, ठीक है, सेंट्रल फोर्स में हम विभव की बात कर रहे हैं। तो सेंट्रल फोर्स में विभव क्या होता है, तो उस पर चर्चा कर लीजिए। सेंट्रल फोर्स में जो विभव होता है, ठीक है, उसमें मैंने क्या कहा कि एंगुलर मोमेंटम आपको कंजर्व रहेगा। और एंगुलर मोमेंटम कंजर्व का मतलब क्या हुआ, ये देखिए भी इफेक्टिव पर हम चर्चा कर रहे हैं बेटा। भी इफेक्टिव बराबर क्या होता है, तो बराबर हो जाएगा जे स्क्वायर, याद रखिए ये जे क्या है, तो एंगुलर मोमेंटम है बेटा, जे स्क्वायर बटे 2mr square. ध्यान दीजिएगा सेंट्रल फोर्स में भी इफेक्टिव निकाला है 2mr square, ये क्या है, तो 2mr square क्या है बेटा, तो ये क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, minus k upon r to the power n। याद रखिए बेटा r to the power n, ये क्या होता है, तो भी इफेक्टिव होता है किसमें, सेंट्रल फोर्स में। भी क्या है, तो विभव प्रभावी है, विभव प्रभावी है। अब ये फॉर्मूला आपने कहीं कभी नहीं पढ़ा होगा, तो बच्चे हम लोग क्या करेंगे, एकदम छोटा छोटा पॉइंट आउट करके हम लोग आपको बताएंगे, मैं आपको बताऊंगा कि देखिए किस प्रकार कैलकुलेशन करते हैं। तो बच्चे अब ये एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, तो एंगुलर मोमेंटम जे बराबर होता है बेटा, एकदम याद रखिएगा क्या होता है, तो जे बराबर mr square omega होता है, mr square omega, या आप इसको आई ओमेगा भी कर सकते थे, ठीक है, एकदम ध्यानपूर्वक रखिएगा, mr square into omega, ठीक है। ओमेगा क्या होता है, एम ओमेगा है एंगुलर वेलोसिटी, कोणीय वेग, ठीक है, कोणीय वेग होता है। और बच्चे यहाँ आपको ये जो mr square है ये क्या है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, आई बराबर mr square होता है। तो ये सब बातें याद रखनी पड़ेंगी आपको, छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा, तभी जाकर के आपको क्या होगा, सवाल आपका बनेगा। अनलेस आपका सवाल बन पाना थोड़ा सा क्या है, कठिन है बेटा। अब देखिए अब क्या करेंगे, तो यहाँ जे स्क्वायर है, यानी भी इफेक्टिव की बात करें बेटा, भी इफेक्टिव जे स्क्वायर है, तो पुट कीजिए ना जे का वैल्यू क्या, m r square omega square, m ठीक है square r to the power कितना होगा बेटा, तो 4 हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा जरा, are to the power क्या हो गया, 4 हो गया, ठीक है। और बच्चे आपको ओमेगा, ओमेगा का स्क्वायर हो गया, बटा क्या होगा, तो बच्चे ये देखिए 2mr square है ना, 2mr square कर दीजिए, माइनस क्या, k to the power n है, तो बच्चे k to the power n है, तो चूंकि एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड होता है तो बराबर आप कर सकते हैं क्या, ठीक है, ये देखिए m square r square omega square यहाँ पर मैंने पुट कर दिया, ठीक है। और ये कुल जो भी इफेक्टिव होता है, या माइनस कर दीजिए, यहाँ पर माइनस करिए, कितना होता है बेटा, तो minus k upon r to the power n है, तो क्या करेंगे, तो एन के कर लीजिए, एन के अपॉन क्या होगा, तो बच्चे r to the power n plus 1 हो गया, r to the power n plus 1 हो गया। ये हम आपको बता रहे हैं एक तरीका, फॉर्मूला निकालने का तरीका बता रहे हैं। तो अब देखिए क्या होगा बेटा, तो यहां से हमने इसको क्या कर लिया, चूंकि भी इफेक्टिव जीरो होगा सेंट्रल फोर्स में से, आपको सेंट्रल फोर्स के पैमाने पे तो क्या हो जाएगा m square r to the power 4, ठीक है, ओमेगा स्क्वायर, ये देखिए बेटा ये कट गया, यहाँ आर स्क्वायर बचा, तो एम स्क्वायर are square, फिर क्या बचा, ये देखिए ये एम एम कट गया, तो यहां से आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो m r square omega square, ध्यान दीजिए बेटा, ठीक है, बट 2 2 आ गया, अब बराबर हाँ एन के बटे r to the power n plus 1, ये भी एक फॉर्मूला हो गया ना। तो यहां से क्या लिख सकते हैं बेटा, ये कांस्टेंट पूरा कर दीजिए, एन के को कांस्टेंट कर दीजिए, यानी ओमेगा स्क्वायर बराबर क्या होगा, या प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, 1 बटे r to the power n plus 1 हो गया। ये देखिए मैंने ये फॉर्मूला निकाल लिया। अगर इसको हम ओमेगा को क्या करें, ओमेगा स्क्वायर को ये कर ले बेटा, ठीक है, तो ओमेगा में बदल लीजिए, तो ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, ओमेगा बराबर, ठीक है, निकल गया क्या, तो 1 बटे r to the power कितना बेटा, तो n बटे 2, अब प्लस क्या 1 बटे 2 से गुना कर रहे हैं तो प्लस 1/2 ये निकल गया, ठीक है, n by 2 plus 1/2, क्योंकि हम स्क्वायर रूट में इसको ले जाएंगे, तो बच्चे r to the power n by 2 plus क्या 1/2 निकल गया। ये फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा। अब क्या होता है, तो बच्चे ओमेगा बराबर क्या होगा, ठीक है, ओमेगा बराबर आप बच्चों को पता है ओमेगा बराबर क्या होगा, ठीक है, 2 पाई बाय टी है। ओमेगा स्क्वायर निकालिए बेटा, ठीक है, 2 पाई बाय टी का स्क्वायर यानी 4 पाई स्क्वायर बटे क्या टी स्क्वायर होता है, 4 पाई स्क्वायर बटे क्या होता है, तो टी स्क्वायर होता है, ठीक है। तो याद रखना बेटा, ये अगर हम टी स्क्वायर के फॉर्म में लें तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, तो ओमेगा बराबर 2 पाई बाय टी, यानी टी समानुपाती क्या होगा, 1 बटे r to the power n by 2 plus क्या 1/2 हो गया, है ना, तो n by 2 plus 1/2, इसको कर भी सकते थे हम बेटा, ठीक है, 1/2 को यानी 2n plus 1 तो n plus 2 into 1 कर लेते, 1/2 कर लेते, यानी कहने का अर्थ है कि n by 2 plus 1 हो गया। यानी आपको यहां से हम फॉर्मूला निकाल लिए, ये मैं पूरा फॉर्मूला की बात कर रहा हूं बेटा, ठीक है। टी प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, तो टी प्रोपोर्शनल टू एकदम ध्यान में रखिएगा, टी प्रोपोर्शनल टू, ठीक है, हो जाएगा r to the power n plus 2, n plus 2, ये देखिए ये फॉर्मूला n plus 2 into क्या 1/2 कर लिए ना, 1/2 कर लीजिए, ये फॉर्मूला निकल के आ गया। अब देखिए बच्चा, अब क्या कह रहे हैं, अब हम क्वेश्चन पे फिर से आ रहे हैं। ये तो मैंने क्वेश्चन आपको क्या किया, मैंने एक फॉर्मेट बनाया, ठीक है, फॉर्मेट बना दिया, ठीक है। क्या बच्चे फॉर्मेट बनाया क्या, यहां देखिए फॉर्मेट मैंने आपको बता दिया, क्या बता दिया कि देखिए t proportional to r to the power n plus 2 into 1/2 होगा। ये मैंने फॉर्मेट आपको बनाया बच्चे।
चलिए, तो अब क्या कह रहे हैं कि यहां देखिए सेंट्रल फोर्स में, आपको बस इतना ही ध्यान में रखना है बच्चे, सेंट्रल फोर्स में, किस फोर्स में, सेंट्रल फोर्स में टाइम पीरियड प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, तो r to the power, ठीक है, n/2 आप प्लस 1 हो जाएगा बेटा। ये देखिए n/2 plus 1 हो जाएगा, ध्यान में रखना बेटा। ये देखिए यहां से लेके आए तो ये क्या हो गया 2n और 1/2 तो ये कट ही जाएगा, तो 2n plus 1 आ जाएगा, 2n plus 1 आ जाएगा, ध्यान में रखिएगा। तो n/2 plus क्या करेंगे, तो n plus 2 है तो n/2 plus 1, यानी ये आ जाएगा आपको फॉर्मूला आ गया ना, यहां से ले लिए, ठीक है। तो टाइम पीरियड ये r to the power n/2 plus 1, ये आपको फॉर्मूला आ गया बच्चे। तो अब क्या कर रहे हैं, तो दोनों संदर्भ में देख लीजिए क्या कह रहा है। देखिए सिंपल मैंने कह दिया कि देखिए, ठीक है, आपको सेंट्रल फोर्स में टाइम पीरियड यानी रेडियस का n/2 plus 1 का क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। अब बेटा पहला वाले में T1 है, ठीक है, पहले वाले में क्या है T1 है, तो T2 का निकालते हैं, T2 बराबर क्या हो जाएगा, तो T2 बराबर हो जाएगा प्रोपोर्शनल टू होगा, ठीक है, 2r, ये देखिए 2r to the power n plus 2 plus 1 हो गया है ना। अब बटा क्या हो गया आपको, बटा क्या हो गया, तो T1, ठीक है, T1 या ऐसे कर सकते हैं बराबर K कर लीजिए, K बराबर क्या कर लीजिए, K कर लीजिए, और यहां पर आ जाएगा K और ये R to the power n by 2 plus 1 आ गया, ठीक है बच्चे। तो आंसर क्या होगा बच्चे, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, तो T2 बटे T1, ध्यान दीजिएगा T2 बटे T1 बराबर क्या होगा, तो बच्चे 2 टू the power, ठीक है, n, क्योंकि r r तो कट ही गया, 2 to the power n plus, ठीक है, n बटे 2 प्लस 1 हो जाएगा। यानी अब इसमें आंसर खोजिए क्या हो जाएगा, ठीक है, आंसर खोजिए, ठीक है, तो आपको सी नंबर आपका आंसर हो जाएगा। तो ये बातें याद रखनी पड़ेगी आपको। क्या, अब यहां से देखिए मैं आपको जो बेसिक कंसेप्ट बताऊंगा वो क्या कंसेप्ट बताऊंगा कि देखिए सेंट्रल फोर्स में, ठीक है, सेंट्रल फोर्स में देखिए यहां से बेसिक कंसेप्ट निकल के आएगा बेटा। क्या बेसिक कंसेप्ट निकल के आएगा, तो बेसिक कंसेप्ट निकल के आया कि देखिए आपका जो हाँ टाइम पीरियड किसमें, टाइम पीरियड किसमें, तो in central force, time period in central force क्या होता है, तो भाई साहब time period in central force होता है, ठीक है बच्चे, यानी टी प्रोपोर्शनल टू, ठीक है, रेडियस ऑफ the orbit, ठीक है, इनटू n बटे 2 प्लस 1 का प्रोपोर्शनल होता है। यहां से अगर ये फॉर्मूला ध्यान में रहे तो बताइए कि एग्जाम हॉल में आपको निकलेगा या नहीं निकलेगा, तो एकदम तुरंत निकलेगा बच्चे। याद रखिए जब भी केंद्रीय बल होगा तो टाइम पीरियड, ठीक है, रेडियस जो होता है उसका उसका n/2 + 1 का क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा। तो ये बातें आपको जाननी पड़ेंगी बच्चे। अब देखिए अब क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं बेटा, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन का मैंने बेसिक कंसेप्ट बताया, पहले वाले का भी बताया और दूसरे वाले का भी मैंने बेसिक कंसेप्ट बताया, वहां से मैं निकाल के लाया, ठीक है, T proportional to R to the power n/2 + 1। बस आपको जानना यही है, ठीक है, सेंट्रल फोर्स क्या होता है और सेंट्रल फोर्स में टाइम पीरियड क्या होता है बेटा। अब देखिए कह रहा है M1 द्रव्यमान M1 के प्रक्षेप्य और द्रव्यमान M2 के लक्ष्य टारगेट है के प्रकीर्णन में प्रयोगशाला तंत्र, ये देखिए TL, तो TL क्या होता है भैया, TL होता है, ठीक है, आपको टोटल एनर्जी, ठीक है, इन लेबोरेटरी फ्रेम, याद रखना बेटा, total energy in laboratory frame ये कितना होगा, तो बच्चे total energy in laboratory form क्या होता है, तो बच्चे याद रखना है कि 1/2 और m1 into क्या हो जाएगा VL, ये देखिए लेबोरेटरी फ्रेम में, ठीक है, आपको वेलोसिटी का स्क्वायर होता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जानना पड़ेगा कि लेबोरेटरी फ्रेम क्या है और सेंट्रल ऑफ मास के तहत क्या होता है। तो सेंट्रल ऑफ मास के तहत आपका जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है ये कितना होता है बेटा, ठीक है, ये कितना होगा, तो ये होगा 1/2, याद रखना बेटा, 1/2 m1 into m2, m1 into क्या m2, ठीक है, ये देखिए द्रव्यमान हो गया m1 into m2, m1 into m2 बटा क्या m1 plus m2, ये लेबोरेटरी फ्रेम में होता बेटा m2, और इंटू क्या हो जाएगा, तो बच्चे VC का स्क्वायर। एकदम देखिए ये वेलोसिटी, ठीक है, ऑफ सेंटर ऑफ मास के तहत बात कर रहे हैं, VC का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, VC का स्क्वायर हो जाएगा, कोई बात नहीं, ठीक है। ये मैंने आपको टोटल एनर्जी बताया किसके संदर्भ में, तो बच्चे यहां ले लीजिए, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ the body का स्क्वायर, यहां भी वेलोसिटी ऑफ the body का स्क्वायर ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब ध्यान में रखिएगा काइनेटिक एनर्जी इन, ठीक है, आपको centre of mass, kinetic energy in centre of mass बराबर क्या होता है, तो बराबर होता है m2 बटा क्या m1 plus m2, m1 plus m2 बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा, m2 into क्या होता है, इंटू होता है बच्चे क्या, तो आपको KL यानी kinetic energy in laboratory frame होता है बच्चे, लेबोरेटरी फ्रेम होता है, ध्यान में रखिएगा बच्चे। KCM बराबर m2 बटा m1 plus m2 into KL हो गया ना। अब देखिए किसका कहारा निकालने के लिए ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है, कि सेंटर ऑफ मास के तहत काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, लेबोरेटरी फ्रेम के तहत काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, तो दोनों को ध्यान में रखना पड़ेगा। अब क्या कह रहा है, तो ठीक है, टोटल लेबोरेटरी तंत्र और द्रव्यमान केंद्र में कुल गतिज ऊर्जाओं का अनुपात क्या होगा, तो बच्चे कुल गतिज ऊर्जाओं का अनुपात क्या होगा, तो हमको निकालना है KCM और KL का अनुपात, KCM और K बोलते KL और KC का अनुपात निकालना है, KL upon क्या KC का अनुपात निकालना है। तो निकालना है तो क्या होगा, ये M1 M2 ऊपर चला जाएगा और M2 क्या होगा नीचे चला जाएगा, यानी आपको निकल गया क्या M1, ठीक है, प्लस M2, अब बटा क्या M2 निकल गया। तो बच्चे ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आपका लेबोरेटरी फ्रेम में क्या होता है काइनेटिक एनर्जी और सेंटर ऑफ मास के तहत काइनेटिक एनर्जी क्या होता है। पहले तो ये बेसिक जानना पड़ेगा कि आपको, ठीक है, प्रक्षेप प्रोजेक्टाइल, आप समझ रहे होंगे प्रोजेक्टाइल का द्रव्यमान केंद्र लक्ष्य प्रकीर्णन किया तब जाकर के, नहीं बेटा, यह क्या होता है कि थ्री डायमेंशनल स्पेस में, ठीक है, लेबोरेटरी फ्रेम को हम कंसीडर करते हैं और वहां पर हम क्या करते हैं कि आपको काइनेटिक एनर्जी लेबोरेटरी फ्रेम के तहत और सेंटर ऑफ मास के तहत निकालते हैं। तो ये आपका आंसर हो जाएगा m1 plus m2 बटा क्या m2 हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। चलिए, तो ये बातें याद रखना है आपको। अब देखते हैं, यानी तीन देखिए तीन क्वेश्चन हमने बनाया है यहाँ पर, तीनों क्वेश्चन में कंसेप्ट एकदम डिफरेंट है। अगर आप पढ़ेंगे नहीं बेटा तो यहाँ देखिए रॉकेट से लेके चला, यानी न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन से आपको ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया। फिर देखिए बेटा यहाँ पर दूसरा जो देखिए, दूसरा क्या है आपका, तो ये देखिए सेंट्रल फोर्स के, ठीक है, आपको फिक्स किया गया है इसको, मैकेनिक्स, यानी मैकेनिक्स का ये प्योर क्वेश्चन है बच्चे। फिर देखिए तीसरा लेबोरेटरी फ्रेम और, ठीक है, इस पर आपको जो है लेबोरेटरी फ्रेम और आपका सेंटर ऑफ मास के तहत काइनेटिक एनर्जी को फ्रेम किया गया, ये भी मैकेनिक्स का क्वेश्चन है बच्चे। तो मैकेनिक्स को बारीकी से पढ़ना पड़ेगा तभी जाकर के आपका क्वेश्चन हल होगा, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या है, ये आपको प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर का क्वेश्चन है, ठीक है। एक निश्चित समय के लिए किसी तरल पदार्थ के प्रवाह वेग के विश्लेषण में एक अंतरिक्ष वक्र खींचा जाता है। बच्चे ये देखिए ये क्या है, तो ये स्ट्रीमलाइन फ्लो है। क्या है? स्ट्रीमलाइन फ्लो है, स्ट्रीमलाइन फ्लो है बेटा। ये कभी एक दूसरे को नहीं काटेगा स्ट्रीमलाइन फ्लो में, और सभी लेयर्स एक दूसरे पर सरलता से, ठीक है, गमन करेगा। और किसी भी पॉइंट पर अगर आप मान लीजिए ए पॉइंट है, तो यहां अगर आप वेलोसिटी गैदर करना चाहें तो वेलोसिटी क्या होगा, तो हर बिंदु पर वेलोसिटी, यानी एवरी पॉइंट, लेयर्स के एवरी पॉइंट पर वेलोसिटी क्या होगा, तो इक्वल होगा बेटा। हर जगह वेलोसिटी क्या होगा, इक्वल होगा। तो कहने का अर्थ है हर जगह v1 v1 v1, हर जगह वेलोसिटी सेम होगा। यानी ठीक है, किसी डिफरेंट लेयर्स का वेलोसिटी, ठीक है, आपको एवरी पॉइंट पर सेम होता है। तो ये याद रखना है बच्चे, और कभी एक दूसरे को काटेगा नहीं। और यहाँ पर टेंजेंट खींच दीजिए, ये टेंजेंट खींच दीजिए तो ये वेलोसिटी के डायरेक्शन को बताएगा, टेंजेंट खींच दीजिए ये वेलोसिटी के डायरेक्शन को बताएगा बच्चे। तो क्या कह रहा है, एक निश्चित समय के लिए किसी तरल पदार्थ के प्रवाह के वेग के विश्लेषण में एक अंतरिक्ष वक्र खींचा जाता है ताकि वे वेग सदिश के लिए हर जगह स्पर्श रेखा हो। इस वक्र को आमतौर पर किस रूप में जाना जाता है, तो धारा रेखीय प्रवाह होगा बच्चा, स्ट्रीमलाइन फ्लो होगा, धारा रेखीय प्रवाह होगा। और धारा रेखीय प्रवाह का कंसेप्ट एकदम जानना पड़ेगा आपको। क्या जानना पड़ेगा, तो पहली बात, ठीक है, ऐसा प्रवाह जिसमें तरल जो है, तरल की सभी परतें जो है, सभी परतों का निश्चित बिंदु पर वेग क्या होगा, नियत होगा। एक कंसेप्ट हो गया। दूसरा कंसेप्ट क्या कह रहा है कि बच्चे तरल का जो परत होगा उस पर खींची गई स्पर्श रेखा, यानी इस आपको खींची गई स्पर्श रेखा का मतलब क्या होगा कि आपको tangent draw on every point of the layers of streamline flow is gives the direction of that flow बच्चे। तो ये बातें याद रखनी पड़ेगी आपको। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो आंसर हो जाएगा धारा रेखीय प्रवाह। तो कहने का मेरा क्या अर्थ है कि आपको सरलता पूर्वक हर बिंदुओं को देखना पड़ेगा। तो बच्चे अगर हम इसको हम करें, काम करें, तो इस पर काम करें अगर थोड़ा सा देखिए, ठीक है, इधर इस पर भी हम बात करते हैं, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पिछला तीन क्वेश्चन, ठीक है, देखिए अगर आपको नहीं पता है कंसेप्ट तो बनेगा क्या, नहीं बनेगा। कंसेप्ट आपको पता होना पड़ेगा बच्चे। पहला का मैंने आपको क्या बताया कि यह जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। किस पर आधारित है? संवेग संरक्षण सिद्धांत पर। और यहां से मैं लेके आया कि देखिए रॉकेट का वेग, रॉकेट का, ठीक है, आपको क्या बोलते हैं, ईंधन खपत की दर, ईंधन खपत की दर, ईंधन खपत की दर। जब भी ईंधन खपत की दर निकालना होगा बेटा, ईंधन खपत की दर कैसे निकालेगा, तो ये फॉर्मूला ध्यान में रखना पड़ेगा, minus dm by dt into क्या, ठीक है, बराबर क्या लिखना पड़ेगा बच्चे, m plus m, यानी m क्या हुआ रॉकेट का द्रव्यमान और m क्या हुआ रॉकेट में ईंधन, इंटू क्या करना पड़ेगा g upon क्या आपको क्या जी, तो निकास की दर, अधिकतम निकास की दर, ये ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहां से आपको ये क्वेश्चन बन जाएगा। फिर दूसरा देखिए, दूसरा क्वेश्चन में क्या था, तो दूसरा क्वेश्चन में कंसेप्ट था कि केंद्रीय बल में जब भी आवर्तकाल निकालना होगा तो ये आवर्तकाल क्या होगा, तो बच्चे आवर्तकाल t जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, तो बच्चे ये प्रोपोर्शनल होगा r to the power n। ये r ये क्या है, तो रेडियस ऑफ, ठीक है, ऑर्बिट है बच्चे, है ऑर्बिट कुछ भी हो सकता है, सर्कुलर ऑर्बिट या एलिप्टिकल ऑर्बिट हो सकता है, n/2 plus क्या होगा, 1 होगा, तो इसके प्रोपोर्शनल होगा। तो ये आपको ध्यानपूर्वक देखना पड़ेगा। एक बात हो गई। अब देखिए क्या कह रहे हैं, ठीक है बच्चे, तीसरे क्वेश्चन में हमने क्या कहा, तो हमने तीसरे क्वेश्चन में कहा कि दो तरह का फ्रेम आपको कंसीडर करना पड़ेगा, एक लेबोरेटरी फ्रेम और सेंटर ऑफ मास के तहत एनर्जी। और मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया है कि देखिए, ठीक है, सेंटर ऑफ मास के तहत जो काइनेटिक एनर्जी होता है वह, ठीक है, आपको जो लक्ष्य का जो द्रव्यमान है, लक्ष्य का द्रव्यमान बटा कुल द्रव्यमान गुना kinetic energy of laboratory frame, ये ध्यान में रखना है, kinetic energy of laboratory frame होता है बच्चे। क्या कहा मैंने कि सेंटर ऑफ मास के तहत, सेंटर ऑफ मास के तहत आपका जो काइनेटिक एनर्जी होगा वो क्या होगा, तो ठीक है, गिवन मास बच्चे, किसका, लक्ष्य का, ये लक्ष्य का मास है, लक्ष्य का द्रव्यमान है, लक्ष्य का द्रव्यमान ध्यान में रखिए बटे, बटे कुल द्रव्यमान, कुल द्रव्यमान बटे क्या, कुल द्रव्यमान बटे टोटल मास, कुल द्रव्यमान, और क्या होगा, कुल द्रव्यमान, और क्या होगा, ठीक है बच्चे, कुल द्रव्यमान इनटू क्या होगा, kinetic energy of laboratory frame, ये ध्यान में रखना पड़ेगा। तो अगर ये ध्यान में रख रहे हैं तो तुरंत आपको सवाल बनेगा।
चल बेटा अब जरा इस पर बात कर लीजिए, इस पर नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। ये आसान क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि मीन फ्री पाथ समान गैस के अणुओं की समान संख्या है, यानी यहाँ नंबर ऑफ मोल्स क्या होगा, एन जो है सेम है बेटा, है ना, एन सेम है। अब देखिए आयतन भी और भी है, लेमडा और लेमडा बी क्या है, मध्य मुक्त पथ है। ये मध्य मुक्त पथ क्या होता है, फ्री पाथ क्या होता है, तो फ्री पाथ होता है बच्चे, एकदम ध्यानपूर्वक देखिएगा, फ्री पाथ क्या होता है, ये मॉलिक्यूल्स चला और ये टकराया दूसरे मॉलिक्यूल से, तो जितना पाथ ट्रेवल किया, फिर ये देखिए स्ट्रेट लाइन पाथ पर गमन कर रहा है, ये स्ट्रेट लाइन पाथ पर गमन कर रहा है, ये स्ट्रेट लाइन पाथ पर गमन कर रहा है, इसी को बोलते हैं फ्री पाथ। और इसका जब मीन निकाल लेते हैं तो मीन फ्री पाथ होता है, और मीन फ्री पाथ बराबर क्या होगा बेटा, तो एकदम ध्यान में रखिएगा कि मीन फ्री पाथ आपको क्या होता है कि डिस्टेंस बिटवीन टू मॉलिक्यूल्स का जो स्ट्रीम लाइन पाथ पर जब बॉडी मूव करता है, तब जब, ठीक है, तब जब मॉलिक्यूल्स एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है तो उसको हम बोलते हैं क्या, तो बच्चे उसी को बोलते हैं फ्री पाथ या मीन फ्री पाथ। आप लोग अनुभव किए होंगे, थोड़ा सा इसको और इलेबरेट करते बच्चे, आप अनुभव किए होंगे कि आपको, ठीक है, जब पानी में चीनी को घुलाते हैं तो पानी में जो चीनी का मॉलिक्यूल्स है ये यहाँ से यहाँ तक जाएगा, टकराया, फिर यहाँ से यहाँ आया, फिर क्या हुआ, यहाँ से यहाँ गया, फिर क्या हुआ, यहाँ से यहाँ टकराया। ये जो एक डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक ट्रेवल किया इसको हम फ्री पाथ बोलते हैं। यानी ठीक है, आपको जब when molecules moves from another molecule and collides and, ठीक है, its direction भी changes rapidly, this type of motion is known as Brownian motion. ये कौन सा मोशन कहलाएगा बेटा, ब्राउनियन मोशन कहलाएगा, ब्राउनियन मूवमेंट या ब्राउनियन मोशन कहलाएगा, मूवमेंट कहलाएगा। तो इसी को हम फ्री पाथ कहते हैं, फ्री पाथ कहते हैं। तो लेमडा बराबर क्या होगा, तो लेमडा बराबर फ्री पाथ का, मीन फ्री पाथ का वैल्यू निकाल रहे हैं तो 1/2 पाई डी स्क्वायर का रूट अंडर, ध्यान दीजिए बच्चे, इंटू क्या होगा, into n by v, n by v, या ऐसा कर सकते हैं n by v, number of moles बटे नंबर ऑफ मोल्स बटे क्या हुआ, तो यहां देखिए नंबर ऑफ मोल्स बटे वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है। यहां डी क्या है बच्चा, डी जो है डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल है, डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल है, ध्यान में रखिएगा, डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, एकदम याद रखिए बेटा। वी क्या है, तो वी आपको वॉल्यूम है, वी क्या है, तो वी आपका वॉल्यूम है। चलिए निकाल लेते हैं ना, कुछ भी नहीं है। लेमडा ए बराबर क्या होगा, तो बच्चे ये मॉलिक्यूल सेम है, वॉल्यूम चूंकि, ठीक है, आपको क्या है सेम है, तो नंबर ऑफ मोल सेम है, यानी वी, ठीक है, आपको वी और इसके बीच में रिलेशन निकाले हैं लेमडा के बीच में, तो लेमडा इंटू we बराबर क्या होगा, कांस्टेंट हो गया, याद रखना बेटा। लेमडा, ठीक है, ये चूंकि वी ऊपर चला जाएगा, ये कहाँ चला जाएगा, वी ऊपर चला जाएगा, तो ये ऐसे भी लिख सकते हैं वी बटे रूट अंडर 2 पाई डी स्क्वायर, ठीक है, इंटू क्या एन हो गया बेटा, एन हो गया, क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स तो यहाँ सेम है, है ना, सेम। तो लेमडा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, तो वॉल्यूम होता है। यहां से ये मीन फ्री पाथ से हम लेके आ गए कि mean free path directly proportional to volume हो जाएगा, तो लेमडा बाय, ठीक है, we, lambda by we, ठीक ठीक है, लेमडा बाय भी बराबर क्या होगा, तो कांस्टेंट हो गया बेटा। ये देखिए एकदम सिंपल है, अगर तरीका पता होगा तो तुरंत एग्जाम हॉल में सवाल बनेगा। यानी क्या कह रहे हैं कि lambda mean free path directly proportional to volume, अगर नंबर ऑफ मोल्स सेम है, नंबर ऑफ मोल्स सेम है। देखिए ठीक है, हम बार बार बोल रहे हैं कि ठीक है नंबर ऑफ मोल्स सेम होगा तो लेमडा प्रोपोर्शनल टू भी हो जाएगा। तो लेमडा ठीक है ए बटे क्या होगा बच्चा, लेमडा बटे भी बराबर मैंने कांस्टेंट किया था, लेमडा ए बटे भी ए बराबर क्या हुआ, लेमडा बी बटे भी बी हो जाएगा। ये आपको क्या हो जाएगा, सवाल का आंसर आ गया। तो यही आएगा ना, लेमडा ए बटे भी ए बराबर लेमडा बी बाय भी बी। तो कहने का अर्थ है बच्चा आपको कंसेप्ट पता होनी चाहिए। बार बार मैं बोल रहा हूं कि कंसेप्ट अगर आपको पता नहीं है तो आपसे सवाल बन पाना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा। ये याद रखना है बच्चे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, तो एकदम बार बार बोल रहे हैं कि इस तरह से हम लोग काम करेंगे कि आपको जो बेसिक है उसको तो बताएंगे ही बताएंगे, साथ में ये बताएंगे कि किस प्रकार सवालों को तीव्र गति से आप एग्जाम हॉल में कीजिएगा, और हम बेसिक फॉर्मूला आपको देंगे, साथ में आपको कंप्लीट कंसेप्ट तो बताएंगे बताएंगे, साथ में बताएंगे किस प्रकार बनता है सवाल। तो बच्चे आज के जो अभी जो पहला वीडियो है ये सेशन 1 है। सेशन 1 में जो मैंने आपको ठीक है 5-6 क्वेश्चन बताए हैं 9th और 10th के, तो उसमें मैंने आपको विस्तार पूर्वक कहा है कि देखिए मैंने क्या क्या बातें की है बच्चे आपसे। मैंने बात की है कि देखिए ठीक है, पहला क्वेश्चन मैंने बताया ठीक है रॉकेट के किस पर, तो रॉकेट के का कंजर्वेशन थ्योरी पर बताया था, ध्यान में रखिए बेटा। और यहां से मैं एक फॉर्मूला लेके आया कि देखिए ठीक है आपको जो ईंधन के न्यूनतम खपत की जो दर होती है वह क्या हुआ, तो बच्चे वो बराबर होगा किसके, तो ये रॉकेट का द्रव्यमान प्लस आपको रॉकेट में ईंधन का द्रव्यमान बटे क्या, निकास की दर, ठीक है निकास की दर, ये इस पर मैंने आपको सवाल बनाया, इंटू जी कर दिया, ठीक है, कुछ भी नहीं है। दूसरा मैंने जो सवाल आपको बताया बेटा वह सेंट्रल फोर्स का मैंने सवाल बताया, और सेंट्रल फोर्स में मैंने कहा कि देखिए सेंट्रल फोर्स में जो टाइम पीरियड होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है, आपको रेडियस ऑफ the orbit का n/2 + 1 का प्रोपोर्शनल होगा, ये मैंने बताया। तीसरा जो सवाल मैंने बताया बेटा, ठीक है, उसमें मैंने क्या कहा था, ठीक है, तीसरा सवाल था आपका क्या, तो तीसरा सवाल एक बार देख लेते हैं। तीसरा सवाल क्या था, तो तीसरा सवाल था, हाँ बच्चे ये हमने बताया आपको क्या, लेबोरेटरी फ्रेम में जो एनर्जी होता है उस पर, और आपको जो सेंटर ऑफ मास है उसका जो एनर्जी होता है उसमें मैंने बताया कि देखिए ठीक है आपको जो टोटल एनर्जी होता है किसमें, तो लेबोरेटरी फ्रेम में, वो क्या होगा, तो बच्चे लेबोरेटरी फ्रेम में ये मैंने आपको यहाँ पर बताया था, ठीक है, क्या बताया था बच्चे, तो लक्ष्य का द्रव्यमान, देखिए मैंने लिखा भी है, लक्ष्य का द्रव्यमान बटा कुल द्रव्यमान इंटू KL मैंने किया था सेंटर ऑफ मास के तहत आपको मैंने बताया था बच्चे, सेंटर ऑफ मास के तहत मैंने बताया था क्या आपको काइनेटिक एनर्जी क्या बताया था, तो ये लक्ष्य का द्रव्यमान, याद रखना बेटा, लक्ष्य का द्रव्यमान बटे कुल द्रव्यमान, ठीक लक्ष्य का द्रव्यमान बटे कुल द्रव्यमान, कुल द्रव्यमान, ठीक है, टोटल मास इंटू, मैंने क्या कहा था बेटा, तो इंटू आपको लेबोरेटरी फ्रेम में काइनेटिक एनर्जी, ये मैंने बताया। तीसरा मैंने जो, चौथा मैंने जो सवाल आपको बताया बच्चे, ये क्या बताया, मैंने बताया कि देखिए, ठीक है, आपका ये देखिए, ठीक है, चौथा ये स्ट्रीम लाइन फ्लो में देखिए सब अपने में लाजवाब कंसेप्ट बच्चा। हाँ, ये देखिए स्ट्रीम लाइन फ्लो में मैंने बताया कि स्ट्रीम लाइन फ्लो में जो टेंजेंट आप बनाएंगे वही क्या होगा, तो वो टेंजेंट केवल आपको स्ट्रीम लाइन फ्लो में ही होता है, स्ट्रीम लाइन फ्लो में ही होता है, ठीक है। और पांचवा मैंने आपको क्या बताया बच्चे, तो पांचवा मैंने बताया कि देखिए आपका जो, ठीक है, आपका जो क्या है बच्चे, मीन फ्री पाथ जो है, अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सेम हो तो मीन फ्री पाथ याद रखना बेटा, मीन फ्री पाथ ये जो है ये आपको किसका, तो वॉल्यूम का प्रोपोर्शनल होता है, वॉल्यूम का प्रोपोर्शनल होगा, एकदम याद रखना है। यहां से इतनी बातें आपको जान लेनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कंसेप्ट बच्चे। पहला कंसेप्ट क्या है, तो पहला कंसेप्ट रॉकेट का प्रोपोल्शन है, दूसरा क्या है, सेंट्रल फोर्स का कंसेप्ट है, तीसरा ठीक है आपको ये है, पांचवा ये आ गया। अब देखिए छठा सवाल देखते हैं बच्चे, छठा सवाल देखिए क्या कह रहा है, ठीक है, छठा सवाल देखिए, ये देखिए कह रहा है कि कौन सी प्लांक की कृष्णिका विकिरण वितरण की विशेषता नहीं है। तो बच्चे ठीक है ध्यान दीजिएगा जरा, जैसे ही तापमान बढ़ता है वक्र का शिखर उच्च तरंगदैर्ध्य की ओर स्थानांतरित होता है, शिखर उच्च तापमान बढ़ता है। बच्चे यही गलत हो गया, हमको लगता है यही गलत है। क्यों? क्योंकि बराबर आपको पता है ई बराबर क्या है, SC by lambda होता है। लैम्डा अगर बढ़ेगा तो एनर्जी का मान घटेगा, यानी तापमान अगर ठीक है बढ़ा तो तापमान बढ़ेगा, तो आपको पता है तापमान बढ़ेगा तो एनर्जी का मान बढ़ेगा, और एनर्जी बढ़ेगा तो तरंगदैर्ध्य का मान घटेगा, तरंगदैर्ध्य का मान क्या होगा, घटेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर होगा, ठीक है, एकदम सिंपल है बच्चे। तो ध्यान में रखना है कि ब्लैक बॉडी रेडिएशन में अगर हम एनर्जी और वेवलेंथ के बीच ग्राफ खींचें तो आपको पता होनी चाहिए कि जैसे जैसे वेवलेंथ घटेगा तो आपको क्या होगा, तो आपका जो है एनर्जी का मान घटता चला जाएगा। एकदम सिंपल है बच्चे, एकदम सिंपल है। तो ये बातें याद रखनी चाहिए, तो मजेदार है बच्चे। अब देखिए अब क्या कहते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि दो समरूप रेखा छिद्रों से द्वारा निर्मित एक व्यतिकरण प्रारूप उच्चिष्ट पर तीव्रता आई है। कोई बात नहीं, यदि कोई रेखा छिद्र बंद होता है तो उसी स्थान पर तीव्रता आई नॉट है, तो आई और आई नॉट के बीच क्या संबंध होगा बच्चे। यहां इंटरफेरेंस पर बात कर रहा है बच्चे, तो इंटरफेरेंस का महत्तम तीव्रता क्या होगा, तो महत्तम तीव्रता के बराबर आपको याद रखना है बच्चे, तो आपको एम्पलीट्यूड है, एम्पलीट्यूड A1 plus A2 का होल स्क्वायर होता है, A1 plus A2 का क्या होगा, होल स्क्वायर का, ये प्रोपोर्शनल होता है बेटा। I बराबर A1 plus A2 का होल स्क्वायर होता है। मान लेते हैं कि आयाम क्या है, ए ही है, तो आई बराबर क्या होगा, के, और ये हो गया 4KA square. एक नंबर ले लीजिए, ठीक है। क्यों कह रहा है कि दो समरूप रेखा छिद्र, समरूप है बच्चे, रेखा छिद्र द्वारा निर्मित व्यतिकरण प्रारूप में उच्चिष्ट प्रतिव्रता आई है, और बच्चे एक का आयाम मान लीजिए 2 है, तो एक का मान लीजिए I1 का मान लिया मैंने क्या तीव्रता A मान लिया, दूसरे का मैंने क्या माना, तो बच्चे फिर A मान लिया, क्योंकि समान बोल रहा है रेखा छिद्र है, तो बच्चे समरूप रेखा छिद्र दोनों का A, तो 4KA square. अब क्या कर रहा है, एक को बंद कर देते बच्चे, एक को बंद कर दीजिए, तो एक को बंद कर देंगे अगर तो ये आई नॉट होता है, बंद कर दीजिए तो बच्चे क्या होगा, के ए स्क्वायर ही रहेगा, बंद हो गया तो दो ठो तो नहीं रहेगा, ए ही स्क्वायर होगा, तो ये के ए स्क्वायर हो गया। अब दोनों का अनुपात निकाल लेते हैं, ये दूसरा नंबर हुआ बेटा, ठीक है। तो के आई बराबर क्या हुआ, 4KA square बटे क्या हुआ, के ए स्क्वायर, यानी आई नॉट कर दीजिए बेटा, ठीक है। तो ये देखिए ये काट दीजिए, हाँ के ए स्क्वायर स्क्वायर के के काट दीजिए, तो आई बराबर क्या हुआ, 4 आई नॉट. क्या दिक्कत है भैया, कुछ नहीं है, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, बस यहां से कंसेप्ट एक ही ध्यान में रखना है। क्या ध्यान में रखना है, कंसेप्ट ध्यान में रखना है कि देखिए इंटेंसिटी जो है वो आयाम के वर्ग का समानुपाती होता है, याद रखना बेटा, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो क्या हो जाएगा, आई बराबर, ठीक है, आई बराबर क्या हो गया, आंसर क्या होगा बेटा, तो आई बराबर 4 आई नॉट है ना, आंसर सी नंबर होगा, ठीक है। तो ये बातें याद रखनी पड़ेंगी बच्चे। अब देखिए 600 नैनोमीटर, ठीक है, तरंगदैर्ध्य का प्रकाश एकल छिद्र पर आपतित होती है। तो इस तरह से मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो हम यहीं तक रहने देते हैं आज के क्लास में, ठीक है, 7 तक ही रहने देते हैं, धीरे धीरे हम लोग करेंगे बच्चे, और एक एक बारीकी से समझेंगे कि कहाँ क्या प्रॉब्लम है, किस तरह से क्वेश्चन को बनाना है और कैसे हमारा पूरा, ठीक है, क्वेश्चन बनेगा बच्चे। तो मैं बार बार बोल रहा हूं, दो आधार पर हम लोग काम करेंगे। एक तो बेसिक को लेते हुए हम क्या करेंगे, शॉर्ट फॉर्म आपको बताएंगे कि किस तरह से प्रॉब्लम एग्जाम हॉल में आपको सॉल्व आउट करना है बच्चे, ठीक है। और दूसरी बात क्या कि बेसिक जब तक मजबूत नहीं होगा तब तक आपको कंसेप्ट समझ में नहीं आएगा कि क्वेश्चन कैसे बनाना है। तो मिलते हैं बच्चे नेक्स्ट क्लास में। आप सभी बच्चों से मेरी बस यही गुजारिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए इस क्लास में, और यकीन मानिए कि जब ये पूरा क्लास आपका हो जाएगा तो आपको एक एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम हॉल में सॉल्व आउट होगा और सरलतापूर्वक होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।